एक गांव में एक आदमी रहता था जिसका नाम motu था। motu बहुत ही साहसी और मेहनती आदमी था। वह अपने गांव के लिए एक प्रकार का हीरा माना जाता था। उसके लिए गांव की खुशहाली हमेशा सबसे महत्वपूर्ण थी। एक दिन motu अपने खेत में काम कर रहा था। अचानक उसने खुद परेशान होकर एक खुदाई होने के निशान देखा। उसने खुदाई करना शुरू किया और खुदाई के दौरान उसने एक पुराने संदूक को खोदा। संदूक के अंदर एक पुरानी और रहस्यमयी बोतल मिली। motu ने बोतल को बाहर निकाला और देखा कि उसमें एक जिन का आत्मा बंधा है। वह बहुत ही हैरान और डरा हुआ था। motu ने उससे पूछा, तुम कौन हो और तुम्हें यहाँ कैसे आया? जिन ने कहा, मैं एक जिन हूँ। एक समय मैं बहुत शक्तिशाली था, लेकिन एक विद्यार्थी ने मुझे इस संदूक में बंध दिया था। मेरा इस संदूक से बाहर आना असंभव है। motu ने उसकी बात सुनी और उससे कहा, मुझे तुम्हें इस संदूक से बाहर निकालना है। तुम मेरी मदद करोगे? जिन ने हंसते हुए कहा, हाँ, लेकिन मेरी मदद के लिए तुम्हें मुझसे एक शर्त माननी पड़ेगी। motu ने पूछा, कौन सी शर्त? जिन ने कहा, मुझे मुक्त करने के लिए तुम्हें तीन मंगलकारी काम करने होंगे। पहला काम, मुझे एक सुंदर महल बनाने के लिए सारे सामग्री की आवश्यकता है। दूसरा काम, मुझे एक लालची और भयभीत राजा को उसकी लालसा की खातिर उसके पास के सोने के संबंध में जानकारी देनी होगी। और तीसरा काम, मुझे एक प्यारी सी राजकुमारी की मदद करनी होगी। motu ने तय किया कि वह उसकी मदद करेगा। उसने पहला काम पूरा कर दिया और जिन को एक सुंदर महल बनाया। जिन ने बहुत ही खुश होकर उसे धन्यवाद दिया। फिर motu ने दूसरा काम किया और उस लालची राजा को सोने के संबंध में जानकारी दी। राजा ने motu को बहुत ही धन्यवाद दिया और उसे एक बड़ा इनाम दिया। अब motu ने तीसरा काम शुरू किया। उसने एक सुंदर राजकुमारी को बचाने के लिए बहुत साहसी काम किया। राजकुमारी बहुत ही आभासी और मददगार थी। वह motu की मदद से जिन को मुक्त करने में सफल हुई। जिन को मुक्त होने के बाद वह motu का आभारी हुआ और उसे उसकी मदद के लिए बहुत ही शानदार इनाम दिया। motu बहुत ही खुश था कि उसने एक अजीब और रोमांचक कहानी में भाग लिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मेहनत, साहस और ईमानदारी के साथ किसी भी मुश्किल का सामना किया जा सकता है। motu ने अपनी मेहनत और साहस से जिन को मुक्त किया और उसे अपने सपनों को साकार करने का मौका मिला।
यह हमें यह भी सिखाता है कि हमें कभी भी डरने और हार मानने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहना चाहिए।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.